नमस्कार मैं आपका अभीनेता खिलेश पांडे जो मुझे जानते हैं वो तो जानते ही हैं लेकिन जो मुझे नहीं जानते उनको मैं बताना चाहूंगा कि मैंने अब तक चार बॉलिवूड फिल्में की हैं जिसमें से मेरी पहली फिल्म थी कठोर जोकी 2018 में रिलीज हुई उसके बाद घर चलो ना पापा और उसके बाद अभी रिसेंटली रिलीज हुई है राम प्रसाद बिस्मिल और इसके अलावा मेरी आने वाली फिल्म है मैर फिल्म रिलीज हुई थी दबंग द्याती आपको बताना चाहूँगा कि अभी जो रिसेंटली मेरी फिल्म रिलीज हुई है राम प्रसाद बिस्मिल जो कि आरेखन टीवी पर रिलीज हुई है जो कि एक नया OTT platform है और आप सभी देख सकते हैं गूगल पर जाकर और इस फि जो कि 24 इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में सलेक्ट हुई है और 6 इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में हमने अवाड जीता है जिसमें अमेरिका, बृतेन, रोम, तर्की के अलावा बुंबई के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में हमने अवाड जीता है और इसके अ हुआ है मैं मैंने IBC 24 के लिए गुना टीसन न्यूस के लिए डाइल अंड्रेड मोगा टीवी के लिए अपराधी कौन सीरियल किया हुए ताधी साथ आपको बताना चाहेगे कि मेरे टॉक्सो है अनकही बात अखिलेस की साथ जिसमें मैंने वर्ड रिकॉर्ड बनाया है और 12 घंटे लगातार इंटर्वीव करके मैंने 63 लोगों का इंटर्वीव किया था तो वह एक वर्ड रिकॉर्ड है या टॉ आकसो बहुत पॉपुलार है चतिसगड में जिसमें चतिसगड के जितने भी डिग्निटरीस रहें चाहे हुआ आईएस हो आईपीएस हो या मिनिस्टर हो या एक्टर हो एक्टरेस हो खिलाडी हो सभी का मैंने इंटर्वीव किया था एक दिन में 63 लोगों का इंटर्वीव किया था